Ram Ram, जय हिंद। आज थोड़ा सा हम लोग डीप डाइव करेंगे एस एस एसएससी के जीके के बारे में, जनरल नॉलेज के बारे में, ठीक है। मेरे पास कमेंट आते हैं कि भैया एसएससी के जनरल नॉलेज के बारे में ज़रा बताओ, कैसे क्या चीज़ें करनी है, उसके बारे में डिस्कस करो। आज हम तुम्हें बताते हैं। देखो सीधी सी बात, पहले कुछ चीज़ें समझ लो। सबसे पहली चीज़ ये समझो कि हमारे पास है क्या। सबसे पहला क्या है, स्टैटिक जीके, जो कि अब बहुत ज़्यादा पूछा जाता है यार। उसके बाद क्या है, current affairs, SSC sorry static GK है, करंट अफेयर्स है। उसके बाद आता है हमारा साइंस, टेक मतलब टेक्नोलॉजी, कंप्यूटर, हिस्ट्री, कॉन्स्टिट्यूशन, अरे सॉरी पॉलिटी, ठीक है, ज्योग्राफी, इकोनॉमी, और उसके बाद मिसलिनियस। बाकी सब जितना भी है वो स्टैटिक में आ जाता है, ठीक है। तो हमारे पास तीन मेजर पोर्शन है। अब हमने बहुत से लोगों को देखा है कि इसमें बहुत तगड़ी उनकी प्लानिंग होती है, मतलब बहुत तरीके की चीज़ें वो बताते हैं कि ये टॉपिक यहाँ से कर लो, वो टॉपिक वहाँ से कर लो। अब देखो तुम्हें एक चीज़ समझनी पड़ेगी कि कहीं से एक नंबर का भी आता हो तुम्हें टॉपिक तो पूरा खत्म करना पड़ेगा ना, भले तुम उसमें ज़्यादा ध्यान ना दो, ज़्यादा डीप ना जाओ, बट एटलीस्ट तुम्हें गो थ्रू तो होना ही पड़ेगा ना उससे, क्योंकि अगर तुम्हें नंबर चाहिए, तुम्हें अगर रैंक चाहिए अच्छी, तो तुम्हें इस सब्जेक्ट को तो भैया देखना पड़ेगा, क्योंकि बाकी समय तो आ जाते हैं। तो सबसे पहले स्टैटिक जीके देखो, स्टैटिक जीके एक मेजर पोर्शन है। जीके की बात करें अगर एसएससी के, तो इसमें सबसे ज़्यादा नंबर तुम ले सकते हो, क्योंकि ये फैक्चुअल बातें होती हैं, फैक्ट होते हैं बिल्कुल, मतलब इस चीज़ का इंस्टेंट आंसर तुम्हारे पास हो सकता है, ठीक है। कुछ चीज़ों के बारे में थोड़ा सा घुमा फिरा के हो सकता है, इसमें इंस्टेंट चीज़ें पूछी जा सकती हैं। तो इसके लिए हम ये रिकमेंड करेंगे, अगर तुम्हारे पास कोई भी पीडीएफ है, किसी टीचर ने बढ़िया डाली है पीडीएफ, उसको तुम डाउनलोड करके प्रिंट कर सकते हो। अब मेरी आदत यह है कि यार हम हार्ड कॉपी जब तक नहीं होती किसी की भी तो हम पढ़ नहीं पाते, पीडीएफ वीडीएफ से पढ़ाई हमसे होती नहीं है। तो हम क्या करेंगे, अगर पढ़ेंगे तो हम स्टैटिक जीके की दो किताबें लेंगे, दो किताबें। अब अगर हम दो किताबें ले रहे हैं तो इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब ये हो गया कि ऐसा तो है नहीं कि दोनों किताबें हमें जीरो से पढ़नी है। दो किताबें हमने ली, अब इसका मतलब ये नहीं कि हमें दोनों किताबें जीरो से पढ़नी है। क्यों? क्योंकि एक किताब में जो है अस्सी परसेंट तो दूसरी किताब में भी वही होगा, बीस परसेंट हो सकता है ऊपर नीचे हो। तो वो दो किताबें हम कम से कम चार बार ख़त्म करेंगे। दिक्कत यहाँ पे आ रही है कि आजकल लोग ज्ञान देने चले आते हैं, उनके पास प्लान बहुत सारे हैं, वो ये नहीं बताते हैं कि प्लानिंग तुम्हारी छोटी भी रहेगी चलेगा, लेकिन उस प्लानिंग में इतना मजबूत रहो कि उसके बीच में आ जाए कहीं गलत ना हो। स्टैटिक जीके की अगर हम दो किताबें लेंगे, इसको हम कम से कम चार से पाँच बार खत्म करेंगे कि इसमें से कुछ आ जाएगा तो मेरा गलत नहीं होना चाहिए। करंट अफेयर्स को अभी छोड़ते हैं, इसके बाद हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम इस इन सब की बात कर लेते हैं, ठीक है। देखो एक चीज़ ये समझो कि जो मेजॉरिटी पोर्शन है वो स्टैटिक और करंट से आता है। मेजॉरिटी पोर्शन जो है वो स्टैटिक और करंट से आता है, और तुम्हें बाकी के सब्जेक्ट भी देखने हैं, तैयार भी करना सब कुछ। हम एक रिकमेंड करेंगे, हमने एक वीडियो देखा था उसमें एनसीईआरटी भी बता रहे थे, बहुत चीज़ें बता रहे थे, कंफ्यूज हो जाओगे, सच बता रहे हैं। तुम क्या करो, तुम बस एक यूनिक पब्लिकेशन की किताब ले आओ, ठीक है। यूनिक पब्लिकेशन हम लिंक दे देंगे इसे अगर मिलेगा तो डिस्क्रिप्शन में, लेटेस्ट एडिशन, लेकिन लेटेस्ट एडिशन, ठीक है।
यूनिक पब्लिकेशन की किताब ले आओ, उसमें पीछे स्टैटिक का पोर्शन दिया गया है, उसमें कुछ मिसप्रिंट है, मतलब गलतियां हैं कुछ, तो वो मत पढ़ना। इसका जो स्टैटिक का पोर्शन है उसको हमने रिव्यू भी किया था किताब में को, इसका जो स्टैटिक का पोर्शन है वो मत पढ़ना, उसमें कुछ गलतियां हैं, बाकी पार्ट इसके सब सही है, ठीक है। स्टैटिक का मतलब मेरा मिसलिनियस से होता है, ठीक है। बाकी की जितने भी चैप्टर लिखे हैं, science, tech, computer, history, politics, geography, economy और मिसलिनियस, ये सारे यूनिक पब्लिकेशन से ख़त्म करके इसको भी दो से तीन बार रिवीजन करके, और जो भी चीज़ें तुम्हें लग रही हैं कि इसको मतलब नहीं समझ में आ रही है, उसके लिए नोट्स बना सकते हो। उसके लिए क्या कर सकते हो, नोट्स बना सकते हो, ठीक है। अब जब तुमने नोट्स बना लिए उसका फायदा क्या हुआ, नोट्स जब तुमने बना लिए तो आखिरी में रिवीजन के लिए सही रहता है। करंट अफेयर्स की बात करें, देखो हम जो भी चीज़ें बताते हैं हम अपनी बताते हैं, तो करंट अफेयर्स के लिए भी हम क्या करेंगे, सेम दो किताबें, करंट अफेयर्स के लिए भी दो किताबें। अब देखो क्या है, हम काहे के लिए इतनी मेहनत करें, अब समझना मेरी बात जरा थोड़ा सा। हमें यह लगता है कि हम काहे के लिए इतनी मेहनत करें जब कोचिंग इंस्टीट्यूट वाले इतनी मेहनत करने के बाद अपनी मैगजीन निकालते हैं और सब एक्सप्लेनेशन के साथ वो देते हैं, तो वही एक्सप्लेनेशन हम क्यों रिसर्च करें जाके। हमें किताब में मिल रहा है, हम तीन चार बार पढ़ के उसको पेपर में लिखाएंगे जाके। हम तीन चार बार वो चीज़ें पढ़ेंगे जो हमें बिल्कुल नहीं आती। मैथ में अगर हमें ज्योग्राफी में, सॉरी ज्योमेट्री में कुछ दिक्कत है तो हम उसको पढ़ेंगे, ठीक है। अगर हमें इंग्लिश में वोकैब में दिक्कत है हम उसको रट्टा मारेंगे। लेकिन हम इस चीज़ को कहीं से क्यों पढ़ेंगे इतना कि हमें मतलब ज़रूरत ही नहीं है जब करंट अफेयर्स की, ठीक है। करंट अफेयर्स की मतलब ज़रूरत इन द सेंस इस तरीके से करने की। लेकिन अगर फिर भी तुम लोग चाहते हो नोट्स बनाना है स्पेसिफिक, तो हम ये रिकमेंड करेंगे कि डेली के नोट्स मत बनाओ, वीकली कहीं तुम्हें वीडियो दिखती है उसके नोट्स बना बना के अपनी एक सीट तैयार कर लो। लेकिन अगर मेरी पर्सनल चॉइस रहेगी, मेरी पर्सनल राय अगर हम तुम्हें बताएं तो सिंपल से यही रहेगा कि हम आखिरी में जब पेपर हो जाता है, पेपर हो जब पेपर आने वाला होता है उसके तीस दिन चालीस दिन पहले दो किताबें लाएंगे करंट अफेयर्स की, उसको कम से कम चार से पाँच बार रिवीजन करेंगे। और डेली हम न्यूज़पेपर ऑलरेडी पढ़ते हैं, मेरी आदत है, न्यूज़ में रहते हैं, जियो पॉलिटिक्स हमें अच्छा लगता है वो हम देखते रहते हैं, तो हमें आधे करंट ऐसे तैयार रहते हैं, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जिससे तुम अच्छा रैंक भी ला सकते हो और बढ़िया तैयारी भी कर सकते हो। और एक चीज़ ध्यान रखना, जब ये चीज़ें हो जाएंगी तुम्हारी, उसके बाद जब तुम प्रीवियस ईयर पेपर की किताब उठाओगे तब तुम्हें अगर लगे कि कोई टॉपिक हमसे छूट रहा है बहुत बार बार, मतलब कि हो सकता है हिस्ट्री छूट रही हो, कुछ भी एक टॉपिक अगर छूट रहा है, इसका मतलब उस किताब में उसके लायक नहीं है, तो उसके लिए अलग से कर सकते हो कुछ भी, कोई किताब ले ली या फिर कोई टीचर के वीडियोस देख लिए। लेकिन तुम्हें शुरुआत से हर चीज़ का अलग करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी बहुत स्ट्रेस है। Ram Ram.